Hello friends, my name is Anshuman Sharma and welcome to our YouTube channel Nursing Arena. हम AIIMS, S G P G I, C R P F और जितने भी अपकमिंग एग्जाम्स हैं उनके बेस पर तैयारी कर रहे हैं। आज हमारा टेंथ लाइव सेशन है। आज हमारा टेंथ लाइव सेशन है। ओके, प्रीवियसली हम नाइन क्लासेस डिस्कस कर चुके हैं जिनमें एम्स पटना का क्वेश्चन और एनक्लेक्स बेस्ड क्वेश्चन हमने कवर किए थे। आज जो मैं क्वेश्चंस लेकर आया हूँ वो मिक्सअप क्वेश्चंस हैं। It means वो कहीं ना कहीं किसी ना किसी एग्जाम में पहले पूछे जा चुके हैं। ओके, तो वन लाइनर क्वेश्चंस ज़्यादा हैं और कुछ क्वेश्चंस एनक्लेक्स बेस्ड भी हैं। तो जो भी सी आर पी एफ और एम्स दोनों की तैयारी कर रहे हैं उन दोनों के लिए ही ये सेशन बहुत ही बेनिफिशियल है। तो जल्दी से जल्दी क्लास को शेयर कर दीजिए ताकि हम क्लास को शुरू कर सकें। चलिए जल्दी से क्लास को शेयर कर दीजिए, सभी ऑनलाइन आ जाएं, सभी जल्दी से क्लास को शेयर कर दीजिए। प्रशांत जी ने तो नौ बजे गुड मॉर्निंग कह दिया। जल्दी से जल्दी क्लास को शेयर कर दीजिए ताकि सभी ऑनलाइन आ जाएं। Good morning everyone, good morning everyone, good morning all of you, good morning Sonu ji. चलिए जल्दी से जल्दी क्लास को शेयर कीजिए ताकि हम क्लास को जल्दी से जल्दी शुरू कर सके। Good morning Yogi ji, good morning everyone. हम प्रीवियसली आए हुए हम ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन वही इस क्लास में डिस्कस करते हैं जो कि प्रीवियसली किसी ना किसी exams like B S F, E S I C, AIIMS, C H O, ठीक है, तो इस टाइप के जितने भी जो प्रीवियसली एग्जाम हुए हैं उन्हीं से छांट छांट कर क्वेश्चंस हम इसमें ऐड करते हैं और हम यहाँ पे डिस्कस करते हैं। गुड मॉर्निंग एवरीवन, जल्दी से क्लास को शेयर कर दीजिए, एक शेयर एक लाइक कर दीजिए जल्दी से ताकि हम शुरू करें, हमारा लाइव सेशन शुरू करें। सभी के लिए एक ज़रूरी सूचना कि हमारे का नोटिफिकेशन, लाइव क्लासेस का नोटिफिकेशन और वैकेंसी रिलेटेड डेट्स के लिए आप WhatsApp Group ज्वाइन कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में WhatsApp Group का डायरेक्ट लिंक दिया हुआ है, आप वहां क्लिक करके सीधा हमारा ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं। ठीक है, जहां पर आप अपना नॉलेज शेयर भी कर सकते हैं और नॉलेज गेन भी कर सकते हैं, क्योंकि जो भी पर्सन हमारे दूसरे वाले ग्रुप से जुड़े हुए हैं वो वहां पर मैसेज नहीं कर सकते। ठीक है, तो ये मैसेज स्पेशली ग्रुप डिस्कशंस के लिए ही है। तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाकर जल्दी से जिन्होंने भी अभी तक ग्रुप को ज्वाइन नहीं किया वो ज्वाइन कर ले ताकि हम जल्दी से जल्दी क्लास शुरू करें और सारे नोटिफिकेशन आपको वहां मिल जाएंगे। ओके, तो और जो भी पर्सन आज नए दिख रहे हैं, मुझे मुझे एक दो पर्सन आज नए दिख रहे हैं, तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें। Riya ji good morning, Abhishek ji good morning, Abhishek Kumar ji good morning, Preeti ji good morning, good morning everyone. चलिए जल्दी से क्लास को शुरू करते हैं, क्लास को जल्दी से शुरू करते हैं। चलिए, Prashant ji good morning, Pinky Chauhan ji good morning. जिन्होंने भी अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लें, ताकि आपको पहले से पहले आप अपडेटेड रहें हमारे नोटिफिकेशन और लाइव क्लासेस के शेड्यूल से। Okay Ravi ji good morning. चलिए गुड मॉर्निंग का सिलसिला हो चुका है, अब शुरू करते हैं हमारे फर्स्ट क्वेश्चन से। सभी क्वेश्चन को देखेंगे, थोड़ा बड़ा क्वेश्चन है, एनक्लेक्स बेस्ड क्वेश्चन है, ठीक है। क्वेश्चन की तरफ देखिए सभी। पैट्रिक, पैट्रिक पेशेंट का नेम है, who is hospitalized following a myocardial infarction, ask the nurse why he is taking morphine, the nurse explain that morphine. देखिए यहां पूछा एक पैट्रिक नाम का पेशेंट है, पेशेंट का नाम है पैट्रिक, वो हॉस्पिटलाइज्ड है और उसको क्या प्रॉब्लम हुई थी, मायोकार्डियल इंफ्रैक्शन, ठीक है। उसको क्या हुआ था, मायोकार्डियल इंफ्रैक्शन का पेशेंट है, पेशेंट का नाम है पैट्रिक। तो अब वो नर्स से पूछ रहा है कि why he is taking morphine, उसे मॉर्फिन क्यों देना दिया है, ठीक है, या उसे मॉर्फिन क्यों दिया गया है, ठीक है। तो यहां आपको बताना है कि नर्स यहां एक्सप्लेन कर रही है मॉर्फिन के बारे में। मॉर्फिन is, बिल्कुल staff nurse, ये जितने भी क्वेश्चंस हैं अभिषेक कुमार जी, मैं आपको इन्फॉर्मेशन के लिए बता दूं कि ये जितने भी क्वेश्चन हैं पहले किसी ना किसी एग्जाम में पूछे जा चुके हैं, जैसे B S F, E S I C, C R P F, C H O सभी के इंक्लूडेड, और स्पेशली जो एम्स के क्वेश्चन है मैंने यहाँ आगे पुटअप नहीं किया है। मैं कोशिश करूंगा कि ज्यादा से ज्यादा आपको ये भी बता सकूं कि ये कौन से एग्जाम में पहले पूछा जा चुका है। ओके, बट आप इतना मान के चलिए कि जितने आज क्वेश्चन डिस्कस करेंगे वो सभी किसी ना किसी एग्जाम में पहले पूछे जा चुके हैं। Okay, good morning Ankit ji. देखिए तो हमारा सवाल क्या था, यहाँ पूछ रहे हैं मॉर्फिन के बारे में, मॉर्फिन के बारे में कौन सा इसमें से स्टेटमेंट नर्स देगी। तो हमारा फर्स्ट ऑप्शन है decrease anxiety and restlessness. Morphine anxiety और रेस्टलेसनेस को डिक्रीज करती है। Prevent shock and relieve pain, shock को प्रिवेंट करती है और पेन को रिलीव करती है। ऑप्शन सी है dilated coronary blood vessels, dilates coronary blood vessels, coronary blood vessels को डायलेट करती है। और option D help prevent fibrillation of the heart, heart के फिब्रिलेशन को प्रिवेंट करने में हेल्प करती है। चलिए जल्दी से आंसर दीजिए मुझे इसका। एनक्लेक्स पैटर्न क्वेश्चन मैंने पहला ही क्वेश्चन, क्योंकि पिछली दो तीन क्लासों से हुआ है कि एनक्लेक्स पैटर्न मैंने ऐड नहीं किए हैं, तो आज सबसे पहले हम एनक्लेक्स ही डिस्कस करते हैं।
पैट्रिक पेशेंट है, हॉस्पिटलाइज्ड है, पेशेंट को मायोकार्डियल इंफ्रैक्शन है, वो नर्स से पूछ रहा है कि मुझे मॉर्फिन क्यों दिया जा रहा है या मुझे मॉर्फिन क्यों दे रहे हैं, तो नर्स उसको एक्सप्लेन कर रही है कि मॉर्फिन आपको इसलिए दे रहे हैं, किस लिए दे रहे हैं, इन चारों में से आपको बताना है। राइट आंसर दीजिए, कोई ऑप्शन डी दे रहा है, कोई ऑप्शन सी दे रहा है, राइट आंसर दीजिए जल्दी से। Help to prevent fibrillation of the heart, D है लेकिन कंफ्यूज, बिल्कुल बिल्कुल। चलिए जैसा भी आंसर आ रहा है प्लीज आंसर जरूर दे, सभी आंसर दे, कोई बात नहीं, अगर गलत भी होगा तो कोई बात नहीं, मैं उसे एक्सप्लेन करूंगा प्रॉपरली कि वो क्यों होगा। चलिए जल्दी से आंसर दीजिए। फर्स्ट ही एनक्लेक्स बेस्ड क्वेश्चन है, सबका फेवरेट क्वेश्चन होते हैं एनक्लेक्स बेस्ड क्वेश्चन, क्योंकि इनमें लॉजिकली चलना पड़ता है। देखिए बात कितनी सिंपल पूछी है, मॉर्फिन, मॉर्फिन का आपको काम बताना कि मॉर्फिन उसको क्यों दिया जा रहा है, what is the indication of morphine in the case of myocardial infarction, ठीक है। बट यहाँ क्या हुआ, यहाँ पूरा एक सिचुएशन बेस्ड का आपको क्वेश्चन दे दिया है। चलिए ठीक है, यहाँ राकेश कुमार जी ने बी दिया है, अंकित जी ने डी दिया है, योगी जी सी, रवि शर्मा सी, रिया राज सी। जल्दी से आंसर दीजिए। आरपी सिंह जी बी। जितने भी एक बार शेयर जरूर कर दीजिए क्लास को, क्लास अभी लेट नहीं हुआ है, सबको शेयर कर दीजिए। Shivam Pandit ji C, Mayuri ji B, Pinky ji B, ठीक है। तो जिन्होंने भी यहां पर बी आंसर दिया है वो राइट आंसर है। Prevent shock and relieve pain, prevent shock and relieve pain. Okay, myocardial infarction में इसका का, क्या काम है? Prevent shock and relieve pain. क्यों करता है ये भी देखते हैं। देखिए मॉर्फिन क्या है, मॉर्फिन कौन सा ड्रग है? Opioid analgesics. This is, इसकी ड्रग की क्लास कौन सी है? Opioid analgesics. क्या है? ओपिऑइड एनाल्जेसिक, जो कि पेन को रिलीव करने में काम आते हैं। तो फर्स्ट हमारा हो गया रिलीव the pen. Morphine करता क्या है? ओपिऑइड एनाल्जेसिक्स करते क्या है? मॉर्फिन होता है C N S depressant, C N S central nervous system depression करता है, ठीक है। क्या करता है? सेंट्रल नर्वस सिस्टम को डिप्रेस करता है, जिससे पेन रिलीव होता है। और जो भी यहाँ आंसर दे रहे हैं ऑप्शन सी, जिसमें लिखा हुआ dilates coronary blood vessels, dilate coronary blood vessels, coronary blood vessels को डायलेट नहीं कॉन्स्ट्रिक्ट करता है, और क्या करता है? प्रिवेंट शॉक, ठीक है। क्या करता है? प्रिवेंट शॉक, शॉक से प्रिवेंट करता है। ओके, यहां हमारा डिस्कस कंप्लीट हो गया है। देखो morphine is a opioid analgesic used to relieve pain, C N S depression का काम करता है, और क्या रेस्पिरेटरी अरेस्ट कर सकता है, ठीक है। तो जो रेस्पिरेटरी अरेस्ट का पेशेंट है उसमें मॉर्फिन कॉन्ट्राइंडिकेटेड होता है। क्यों? क्योंकि ये ऑलरेडी सीएनएस को डिप्रेस कर देगा, तो रेस्पिरेशन डिक्रीज हो जाएगी और पेशेंट की कंडीशन और वर्सनिंग या और डेंजरस हो जाएगी। ओके, यहाँ हमने दो तीन चीजें डिस्कस की।
देखिए which of the following, देखिए एक इंडिकेशन और है इसका, decrease apheresis and prevent cardiogenic shock. Cardiogenic shock को रिलीव करता है। एफरेशन का मतलब होता है कि जो डर होता है, जैसे कि पेशेंट को हार्ट अटैक आया, उसको पता चलते ही कि मुझे तो हार्ट अटैक आया है, तो वो क्या एकदम डर जाता है, घबरा जाता है या उसको डर बैठ जाता है दिल में। तो सीएनएस डिप्रेशन की वजह से क्या होगा, मॉर्फिन क्या करेगी, सीएनएस को डिप्रेस करेगी ताकि उसकी थिंकिंग एबिलिटीज भी थोड़ी सी कम होगी और वो कम सोचेगा उस बारे में। तो इस टाइप से उसका एंजाइटी या उसका डर रिलीव करने के लिए भी मॉर्फिन वर्क होता है, मॉर्फिन वर्क करती है। Okay, which of the following should the nurse teach the client about the sign of digitalis toxicity? देखिए राइट आंसर दीजिए जल्दी से क्वेश्चन टू का। Which of the following should the nurse teach the client about the sign of digitalis toxicity? Digitalis toxicity का आपको आंसर देना है। डिजिटलिस टॉक्सिसिटी का इसमें से कौन सा राइट आंसर है? इंक्रीज एपेटाइट, एपेटाइट को बढ़ा देता है, मतलब भूख बढ़ा देता है। Elevated blood pressure, blood pressure को बढ़ाता है। Skin rashes over the chest and back, back और चेस्ट पर स्किन रैशेस करता है। या visual disturbance such as seeing yellow spots. What is the right answer? सभी राइट आंसर दीजिए कि डिजॉक्सिन अगर टॉक्सिसिटी हो गई, देखिए डिजॉक्सिन टॉक्सिसिटी कब देखने को मिलेगी, जब थेराप्यूटिक लेवल से अगर उसका लेवल इंक्रीज हो जाएगा या ओवरडोज हो जाएगा, जब वो टॉक्सिसिटी करना प्रोड्यूस कर देगी, डिजिटेलिस का ओवरडोज हो जाएगा। देखिए डिजिटेलिस का एक अनदर फॉर्म होता है जिसे आप सभी जानते होंगे, डिजॉक्सिन। क्या? डिजॉक्सिन, ठीक है। It is the another form of digitalis, it is the another form of digitalis. इसकी टॉक्सिसिटी से आपको क्या होगा देखिए जल्दी बताइए, फिर हम डिजिटेलिस के बारे में भी बात करेंगे कि ये कौन सी ड्रग की कौन सी क्लास से बिलोंग करती है। देखिए जिन्होंने भी अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, आज कुछ नए पर्सन्स दिख रहे हैं, तो जिन्होंने भी अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है प्लीज चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले और बेल आइकन को प्रेस कर ले। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया हुआ है ग्रुप का, तो आप सब ग्रुप को ज्वाइन कर ले। ओके, देखिए राइट आंसर दीजिए, अभी तक सभी के आंसर नहीं आए हैं यहाँ पे, सभी जितने भी ऑनलाइन हैं वो सभी आंसर दें, आपको सही गलत जैसा आ रहा है वैसा आंसर दें। जल्दी से आंसर दीजिए, जल्दी से आंसर दीजिए, राइट आंसर क्या होगा हमारा। देखिए यहाँ यहाँ जिन्होंने भी आंसर दिया है, एक या दो को छोड़कर जिन्होंने भी आंसर दिया है वो राइट आंसर है हमारा option D, visual disturbance such as seeing yellow spots. ठीक है, यहाँ पर जो आंसर है वो होगा डी।
इंक्रीज्ड एपेटाइट कैसे होगा बिश्नोई जी? इंक्रीज्ड एपेटाइट कैसे होगा? डिजॉक्सिन इंक्रीज एपेटाइट नहीं करता, जी आई सिस्टम पे कोई इफेक्ट नहीं है इसका, ठीक है। तो उसको क्या है, येलो विजन होगा या येलो स्पॉट्स दिखेगा, विजुअल डिस्टर्बेंस होगा डिजॉक्सिन टॉक्सिसिटी की वजह से, या फिर डिजिटलिस टॉक्सिसिटी भी कह सकते हैं इसको। ओके, चलिए और देखते हैं और क्या क्या देखने को आपको मिल सकता है। यहाँ मैंने पुटअप किया है confusion, irregular pulse, loss of appetite. देखिए इसमें एपेटाइट लॉस होगा ना कि इंक्रीज होगा, ठीक है। उसके भूख कम लगेगी, बढ़ेगी नहीं। Nausea, vomiting, diarrhoea, fast heart beat and last में है विजन चेंजेस। क्या है? Vision changes. तो आपको क्या क्या देखने को मिल रहा है? Confusion, irregular pulse, loss of appetite, nausea, vomiting, diarrhoea, fast heart beat और विजन चेंजेस, ठीक है। ये क्या होगा? ओवरडोज की वजह से डिजिटलिस टॉक्सिसिटी के साइन है, आप इनको नोट कर सकते हैं। ओके फ्रेंड्स, चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Question number three is also based on N C L E X. Nurse Trisha teaches a client with heart failure to take oral frusemide in the morning. The reason for this is to help. एक नर्स है जिसका नाम है त्रिशा, वो एक क्लाइंट को टीच कर रही है, वो एक क्लाइंट को एजुकेट कर रही है, जो कि क्लाइंट कौन सी डिजीज है उसको, हार्ट फेल्यूर। उसको क्या प्रॉब्लम है? Heart failure. और किसके बारे में वो टीच कर रही है? ओरल फ्रूसेमाइड के बारे में, कि ओरल फ्रूसेमाइड को मॉर्निंग में लेना चाहिए। तो इसके पीछे रीजन क्या है कि ओरल फ्रूसेमाइड को मॉर्निंग में क्यों लेना चाहिए? What is the reason behind this? Right answer दीजिए। Retard rapid drug absorption, drug absorption का रैपिडली एब्जॉर्ब ना हो इसके लिए, या फिर excrete excessive fluids accumulated at night, कि रात को फ्लूइड एक्यूमुलेटेड हो इसलिए, prevent sleep disturbance during night, night के टाइम स्लीप डिस्टर्बेंस ना हो ये उसको प्रिवेंट करने के लिए मॉर्निंग में देते हैं, या फिर option D prevention of electrolyte imbalance. What is the right answer? ठीक है, यहाँ बहुतों ने आंसर दिया है, बहुतों ने आंसर दिया है कि ओरल फ्रूसेमाइड। ओरल फ्रूसेमाइड बता दूं आपको, ये डायूरेटिक है, ठीक है। ये क्या है? लूप डायूरेटिक है, लेसिक्स या फिर इसे क्या कह सकते हैं, frusemide. It is the loop diuretics, work on loop of Henle. कहाँ वर्क करता है? Loop of Henle. तो यहाँ सभी ने राइट आंसर दिया है, एक दो को छोड़कर यहाँ सभी ने राइट आंसर दिया है, option C prevents sleep disturbance during night. देखिए ओरल फ्रूसेमाइड है, फ्रूसेमाइड क्या है? डायूरेटिक है। डायूरेटिक हो और का क्या काम होता है? डायूरेटिक का काम होता है decrease the reabsorption of the water and sodium, decrease the reabsorption of the water and sodium. Sodium और वाटर का रीएब्जॉर्प्शन डिमिनिश करता है या डिक्रीज करता है, जिसकी वजह से क्या होगा, पेशेंट का यूरिन आउटपुट बहुत ज्यादा होगा। क्या होगा? यूरिन आउटपुट ज्यादा होगा, पेशेंट को टॉयलेट ज्यादा लगेगा, तो वो क्या करेगा, बार बार टॉयलेट करने जाएगा। अब आप सोचिए कि अगर ओरल फ्रूसेमाइड को नाइट में दोगे तो उसका स्लीप डिस्टर्बेंस होगा कि नहीं, क्योंकि उसको फिर से टॉयलेट लगेगा बार बार, वो हर थोड़ी देर में टॉयलेट करके आएगा। क्यों? क्योंकि उसको डायूरेटिक दिया है, उसका यूरिन का फॉर्मेशन ज्यादा हो रहा है। ठीक है, तो कार्डियक वर्कलोड को कम करने के लिए क्या दिया जाता है? डायूरेटिक्स दिए जाते हैं in the case of heart failure. ठीक है, कार्डियक वर्कलोड को कम करने के लिए क्या दिया जाता है? हार्ट फेल हार्ट फेलियर के केस में फ्रूसेमाइड। ओके, और क्लियर? सभी अपनी एक बार प्रेजेंस देते कि सभी को ये ये बात समझ में आई नहीं आई? सभी एक बार थम्स अप करके बताते हैं कि सभी को समझ में आ रहा नहीं आ रहा है। हम चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। जितने What would be the primary goal of therapy for a client with pulmonary edema and heart failure? सभी राइट आंसर देंगे। What would be what would be the primary goal of therapy for a client with pulmonary edema and heart failure? इनमें से प्राइमरी अपना प्राइमरी गोल क्या होगा अगर क्लाइंट को pulmonary oedema and heart failure है तो? Pulmonary oedema and heart failure के केस में हमारा प्राइमरी गोल ऑफ थेरेपी क्या होगा? इनहेंस कंफर्ट, कंफर्ट प्रमोट करना, increase cardiac output, option C improve respiratory status, respiratory status को इंप्रूव करना, या फिर option D peripheral oedema decreased, peripheral oedema को डिक्रीज करना। चलिए राइट आंसर बताइए, राइट आंसर दीजिए, सभी राइट आंसर दीजिए। Ankit Kumar ji option B, Rahul Bakliwal option C, option C, option C, R P Singh ji option C. आप सबके लिए एक छोटा सा हिंट, ऑप्शन सी नहीं होगा, बाकी तीन में से चूज करिए। सभी के लिए एक हिंट, ऑप्शन सी नहीं होगा, अब कोई दूसरा आंसर दीजिए। पिंकी चौहान जी ऑप्शन बी, ठीक है, सभी अभी ऑप्शन अभी ऑप्शन बी आने लगे, अभी ऑप्शन बी आने लगे हैं। अरुण शर्मा जी भी। देखिए आज मुझे काफी नए पर्सन दिख रहे हैं, जैसे कि बबीता जाट जी और बिश्नोई जी एंड अरुण शर्मा, पिंकी चौहान, बहुत सारे नए स्टूडेंट्स हैं आज। तो आपने अभी तक अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि डेली आप अपडेटेड रहें हमारी लाइव क्लास के इंफॉर्मेशन से।
ठीक है, तो यहाँ सभी ने राइट आंसर दिया है ऑप्शन बी। देखिए ऑप्शन सी नहीं होगा, हमारा ऑप्शन बी होगा। हमारा राइट आंसर है option B, increase cardiac output. ठीक है, देखिए हम पल्मोनरी एडिमा के बारे में समझते हैं और फिर रिलेट करते हैं कार्डियक आउटपुट को क्यों इंक्रीज करना है। Pulmonary oedema and heart failure. देखिए पल्मोनरी एडिमा का मोस्ट कॉमन कॉज होता है कार्डियक प्रॉब्लम या हार्ट अटैक, जिसे हम क्या कह सकते हैं, C H F. Congestive heart failure is the most common cause for the pulmonary oedema. एक एम सी क्यू आपका यहाँ पे भी बन सकता है। पल्मोनरी एडिमा में क्या होता है, देखिए कंजेस्टिव हार्ट फेलियर में क्या होता है कि जो हार्ट है वो अनेबल होता है ब्लड को पंप करने के लिए। क्या होता है, ध्यान से सुनिएगा, heart is unable to pump blood adequately to the body. ठीक है, एडिक्वेटली अगर बॉडी में वो पंप नहीं कर पा रहा है, इसकी वजह से क्या होगा, जो इसकी वजह से क्या होगा, लंग्स से जो ब्लड हार्ट में आ रहा है वो भी प्रॉपरली नहीं आ पाएगा, वो वहां वहीं रिगर्जिटेट हो जाएगा। क्या होगा, रिगर्जिटेट हो जाएगा ना। ठीक है, देखिए पल्मोनरी वेन्स क्या करती है, फेफड़ों से ब्लड को हार्ट में लेके आती है, कहाँ, लंग्स से हार्ट में लेकर आती है। तो इस कंडीशन में क्या होगा, वहां कंजेशन हो जाएगा, हार्ट प्रॉपरली पंप नहीं कर रहा है, पंप नहीं कर रहा तो क्या होगा, रिगर्जिटेट होगा ब्लड, और ब्लड कहाँ रह जाएगा, लंग्स में ही रह जाएगा। कहाँ रह जाएगा, लंग्स में ही रह जाएगा। और क्या कॉज करेगा, पल्मोनरी एडिमा। क्या कॉज करेगा, पल्मोनरी एडिमा। ठीक है, अब ये देखिए इसकी पल्मोनरी एडिमा की आपको डेफिनेशन से समझिए। It is the condition caused by excess fluid in the lungs. Lungs के अंदर एक्सेस फ्लूइड का अक्यूमुलेशन हो जाना मोस्ट कॉमन कॉज होता है कार्डियक कॉज, जिसमें हम कह सकते हैं congestive heart failure. It is the condition caused by the excess fluid in the lungs. Excess fluid हो जाता है लंग्स में। This fluid this fluid collect in numerous air sac in the lungs making it difficult to breathe. देखिए क्या होता है कि मैंने आपको बताया कि ब्लड प्रॉपरली लंग्स से हार्ट में नहीं आ पा रहा, कंजेशन हो गया, कंजेशन हो गया तो क्या हो गया, वो वहीं रुकता रहेगा। और जो एयर सेक है, जिस एयर सेक कौन से होते हैं, एल्विलाइज। लंग्स में एयर सेक कौन से होते हैं, एल्विलाइज। तो एल्विलाइज क्या करते हैं, एल्विलाइज के अंदर फ्लूइड का कलेक्शन हो गया। ठीक है, कंजेस्टिव हार्ट फेलियर की वजह से क्या हुआ, रिगर्जिटेट हुआ ब्लड, मींस बैक फ्लो हुआ, वापस जो लंग्स से हार्ट में आना चाहिए वो हार्ट में ना आके वापस लंग्स में जा रहा है। तो कहीं ना कहीं वो जो कैपिलरीज है वो एयर सेक से जुड़ी हुई है, it means alveoli से जुड़ी हुई है, तो वो एल्वियोलाई में फ्लूइड का कलेक्शन कर देगी। एल्वियोलाई में फ्लूइड का कलेक्शन होने की वजह से पेशेंट को ब्रीथिंग डिफिकल्टीज होगी और इसी कंडीशन को कहते हैं हम pulmonary oedema. Pulmonary oedema respiratory causes भी होते हैं, जिससे इसमें निमोनिया हुआ, ये भी एक कॉज है पल्मोनरी एडिमा का। यहाँ मैं आपको बता दूं, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में डिस्कस करेंगे जो नेक्स्ट इसका जो सिम्टम है हार्ट फेलियर का वो। ठीक है, सभी को समझ आया? सभी को समझ आया? एक बार बताएं मुझे, सभी को समझ आया है? क्योंकि काफी लंबा डिस्कशन था, क्योंकि Nclex based क्वेश्चन समझने के लिए पहले क्वेश्चन को बहुत ही ध्यान से पढ़ के समझना पड़ता है, उसके बाद सब रिलेट करके बताना पड़ता है। ओके, ठीक है, तो आप मुझे बताते रहे कि जो भी लंबा डिस्कशन चलता है उसके बाद आप मुझे जरूर बताते रहें कि समझ में आया या नहीं आया। Mister Chow a seventy-eight year old client is admitted with the diagnosis of mild chronic heart failure. एक पेशेंट है मिसेस चाओ, जिसका नाम है मिसेस चाओ, अठहत्तर ईयर की लेडी है, डायग्नोस्ड हुआ उसको mild chronic heart failure, mild chronic heart failure हुआ है। ठीक है, the nurse expects to hear when listen to client's lungs indicative of chronic heart failure would be. ठीक है, तो नर्स क्या कर रही है, क्लाइंट्स के लंग्स को ऑस्कल्टेट कर रही है, मींस क्लाइंट के लंग्स में साउंड को सुन रही है। ठीक है, अब वो पेशेंट किसका है, क्रोनिक हार्ट फेलियर का, तो नर्स क्या एक्सपेक्ट करेगी कि किस टाइप का साउंड यहाँ देखने को मिलेगा या सुनने को मिलेगा, सॉरी साउंड देखने को नहीं मिलता है, सुनने को मिलता है। ओके, चलिए कौन सा होगा, स्ट्राइडर, क्रैकल्स, वीजिंग या फिर फ्रिक्शन रब। जल्दी से आंसर दीजिए, कुछ ने आंसर दे भी दिया है कि क्रोनिक हार्ट फेलियर का पेशेंट है। ठीक है, उसके लंग्स को ऑस्कल्टेट किया, it means उसके लंग्स में साउंड सुने तो किस टाइप का साउंड आएगा, स्ट्राइडर, क्रैकल्स, वीजिंग या फिर फ्रिक्शन रब। राइट आंसर दीजिए, सभी राइट आंसर दीजिए। ठीक है, सभी ने यहाँ मोस्ट ऑफ ने राइट आंसर दिया है, जिन्होंने भी आंसर बी दिया है वो राइट आंसर है। देखिए क्रैकल्स जो हमने पल्मोनरी एडिमा में पढ़ा था, क्या होता है कि लंग्स से हार्ट तक जो ब्लड आ रहा है वो प्रॉपरली नहीं आ पाता। क्यों? क्योंकि वो प्रॉपरली पंप नहीं कर रहा है ब्लड, इसलिए वो रिगर्जिटेट हो गया। रिगर्जिटेट होने की वजह से क्या हो गया, एल्विलाइज के अंदर, एल्विलाइज या कह सकते हैं हम एयर सेक, एयर सेक जहां पर एयर और ब्लड के अंदर, एल्वियोलाई में क्या होता है, एयर और ब्लड के अंदर गैसेस का एक्सचेंज होता है, ठीक है, गैसेस का एक्सचेंज होता है एल्वियोलाई के अंदर। तो वहां क्या होगा, फ्लूइड अक्यूमुलेट हो जाएगा, ठीक है। फ्लूइड अक्यूमुलेट होने की वजह से ये क्रैकल्स साउंड आपको सुनाई देंगे। क्या? फ्लूइड अक्यूमुलेशन की वजह से क्रैकल्स। मैं ये सवाल आपको ऊपर भी बताने वाला था, पर मैंने सोचा सवाल के साथ में बताते हैं। तो ऊपर वाले को जस्ट कंटिन्यू करें, अगर जो हमारा फोर्थ क्वेश्चन के एक्सप्लेनेशन को हम अगर कंटिन्यूज करें तो उसमें क्या हुआ था, पल्मोनरी एडिमा, एल्वियोलाइज के अंदर क्या हुआ था, फ्लूइड का अक्यूमुलेशन, फ्लूइड के अक्यूमुलेशन की वजह से ब्रीथिंग डिफिकल्टी, और जो साउंड कौन सा सुनाई देगा ऑस्कल्टेशन पे वो होगा क्रैकल्स, ठीक है। ये बार बार पूछा गया क्वेश्चन है, जिन्होंने ज्यादातर एग्जाम दिए होंगे उनको पता होगा और उन्होंने बहुत बार इस क्वेश्चन को फेस भी किया होगा, अलग अलग तरीके से, वन लाइनर में भी किया होगा और अदर टाइप में भी किया होगा, ठीक है। चलिए अब थोड़ा जो भी नए अभी जस्ट हमारे साथ ऐड हुए हैं उनके लिए इंफॉर्मेशन, जो कि ए हमने AIIMS, S G P G I, C R P F और जो भी अपकमिंग एग्जाम्स है उनके पॉइंट ऑफ व्यू से ये लाइव क्लासेस के लिए लाइव सेशन स्टार्ट किए हुए हैं। तो उनके नोटिफिकेशन के लिए आप हमारा WhatsApp Group ज्वाइन कर लें, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया हुआ है, वहां से क्लिक करके आप डायरेक्ट ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं। इस ग्रुप में आप ग्रुप डिस्कशंस भी कर सकते हैं, क्योंकि जो भी हमारे साथ अदर ग्रुप में जुड़े हुए हैं उनमें वो डिस्कशन नहीं कर पाते क्योंकि वहाँ वो मैसेज नहीं कर सकते। तो यहाँ आप अपने सवाल भी पुटअप कर सकते हैं, आप अपना नॉलेज भी शेयर कर सकते हैं और नॉलेज गेन भी कर सकते हैं। तो जल्दी से जल्दी आप इन ग्रुप्स को, इस ग्रुप को ज्वाइन कर लीजिए। मेरी प्रीवियस जितनी भी नाइन क्लासेस हैं, नाइन नाइन सेशंस हैं, वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने लिंक दिया हुआ है उनका, आप जाके वो ले सकते हैं। और जिन्होंने भी अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है चैनल को, चैनल को सब्सक्राइब करें। मैं ज़्यादा टाइम ना लेते हुए जल्दी से नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ता हूं, पर पहले क्लास को लाइक और सब चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। हाइट बहुत ज़्यादा मांग रहे हैं, अब क्या करें, सेंट्रल रिजर्व फोर्स है एक सौ सत्तर सेंटीमीटर फॉर मेल्स, अब क्या करें, सेंट्रल रिजर्व फोर्स है, उनका क्राइटेरिया है जो तो पूरा करना ही पड़ेगा अपने को। चलो नॉलेज में तो हम गेन कर लें, पर अब तो हाइट कैसे गेन करें फिजिकली, तो ये बहुत ही, फीमेल्स में है एक सौ सत्तावन के अराउंड है, एक सौ सत्तावन सेंटीमीटर I think. वैसे तो कंफर्म है कि एक सौ पचास, बिल्कुल एक सौ पचास सेंटीमीटर है, एक सौ सत्तावन सेंटीमीटर सॉरी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। Gland that disappear in adult but two is active in childhood is.
देखिए ग्लैंड अडल्ट में तो ऐसी ग्लैंड का नाम बताइए जो अडल्ट में तो डिसअपेयर हो जाती है but active in childhood, childhood के अंदर एक्टिव रहती है। जल्दी से बताइए, हाइपोथैलेमस, पैराथायरॉइड, एड्रिनल कॉर्टेक्स या थाइमस। एंडोक्राइन सिस्टम का क्वेश्चन है मेडिकल सर्जिकल का। ऐसी कौन सी ग्लैंड है जो कि चाइल्डहुड में एक्टिव रहती है बट बाद में वो डिसअपेयर हो जाती है? सभी राइट आंसर दीजिए। देखिए थर्टी थ्री ऑनलाइन है और अभी तक भी किसी ने, कोई है हमारे स्टूडेंट जिन्होंने क्लास को लाइक नहीं किया है तो प्लीज क्लास को लाइक कर दें। अगर क्लास आपको बेनिफिशियल लग रही हो, बेनिफिशियल हो आपके लिए, आपके फ्रेंड्स के लिए, तो इसको शेयर जरूर करें और प्लीज एक बार लाइक जरूर कर दें क्लास को जल्दी से। जिन्होंने भी अभी तक लाइक नहीं किया है लाइक कर दें। चैनल पर हमारे साथ पहली बार जुड़े हैं वो सब्सक्राइब कर दें। जब तक सभी के आंसर हम देख लेते हैं, सभी ने लगभग आंसर, लगभग क्या सभी ने सही दे रहे हैं। राइट आंसर है option D, thymus gland. Thymus gland disappear in adults and active in childhood. ठीक है, यहाँ क्या होता है, प्यूबर्टी तक ये रहती है। इसका जो वेट होता है चाइल्डहुड के अंदर, इसका वेट देखिए मैं यहाँ बता ही देता हूँ आपको, सब कुछ लिखा हुआ। चाइल्डहुड में इसका वेट होता है fifteen to thirty gram, but after puberty इसका वेट सिर्फ फाइव ग्राम रह जाता है। पहला एम सी क्यू तो यहाँ क्लियर हुआ आपका। थाइमस ग्लैंड एक लिम्फॉइड ऑर्गन है, ग्रो टिल प्यूबर्टी, प्यूबर्टी तक ग्रो करती है। इसका weight is about fifteen to thirty gram और आफ्टर प्यूबर्टी जब ये डिसअपेयर होती है तो उसके बाद इसका वेट सिर्फ फाइव ग्राम रह जाता है। डिसअपेयर होने का मतलब ये नहीं है, डिसअपेयर होने का मतलब ये नहीं है कि वो शरीर से बाहर निकल जाती है, नहीं, वो रिप्लेस हो जाती है। ठीक है, वो लिम्फॉइड टिश्यू होते हैं, वो लिम्फॉइड टिश्यू फाइब्रस टिश्यू के अंदर रिप्लेस हो जाते हैं। Fibrous tissue is replaced by the lymphoid tissue, sorry lymphoid tissue is replaced by the fibrous tissue. उनको हम प्यूबर्टी के बाद किस नाम से जानते हैं? फाइब्रस टिश्यूज के नाम से। पहले ये लिम्फॉइड ऑर्गन होता है। ठीक है, ओके, ये तो हो गई इंफॉर्मेशन थाइमस ग्लैंड के बारे में। बाकी ग्लैंड के बारे में हम बहुत कुछ पढ़ चुके हैं, hypothalamus, parathyroid, adrenal cortex and thymus, सभी के बारे में हम प्रीवियस क्लासेस के अंदर बहुत सारे डिस्कशन और बहुत सारे एम सी क्यूज क्लियर कर चुके हैं। ठीक है, hyposecretion of the growth hormone, sorry hypo नहीं होगा, यहाँ थोड़ा सा प्रिंटिंग मिस्टेक है, आप इसको इग्नोर करिएगा। हाइपो नहीं, मैं हाइपर बात कर रहा हूँ, हाइपर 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 सिक्रीशन पूछ रहा हूं। ठीक है, हाइपर सिक्रीशन, ठीक है, इस मिस्टेक को अवॉइड करेंगे सभी। हाइपोसिक्रीशन नहीं, hyper secretion of the growth hormone leads to acromegaly, cretinism, myxedema या फिर ग्रेव्स डिजीज। जल्दी से राइट आंसर दीजिए, सभी को इसका आंसर जरूर आता होगा, सभी को। और जिनको पता है कि आपने बहुत ही एक पॉपुलर पर्सनालिटी है, उनका नाम लिखें आप, जिनको ये एक्रोमेगेली का एक बहुत सूटेबल एग्जाम्पल है। एक suitable example, he is a superstar कह सकते हो आप, एक बहुत ही पॉपुलर सेलिब्रिटी है। बिल्कुल बिल्कुल मेहनत कीजिए, जरूर मिलेगी, सभी को चाहिए government job. Result of hyper secretion of growth hormone, ठीक है, बिल्कुल अच्छी बात है। ख्याति जोशी जी बिल्कुल सही बात है। ग्रेट खली नाम आने लगे हैं अभी। महेंद्र कुमार जी खली, राजेंद्र यादव जी ग्रेट खली, खली बिल्कुल बिल्कुल Khali, he is a W W E champion. हालांकि अभी तो रिटायर्ड हो चुके हैं, पहले पंजाब पुलिस में थे, उसके बाद रेसलिंग को अपना करियर बनाया, अभी रिटायर्ड हो चुके हैं I think. मैं इतना देखता नहीं, बस एक्रोमेगली की वजह से याद रख रखा है। चलिए, सभी ने यहाँ बहुत अच्छा आंसर दिया है, बहुत ही अच्छा आंसर दिया है। आपका पार्टिसिपेशन बहुत ही अच्छा रहता है यहाँ पे, पार्टिसिपेशन आपका बहुत अच्छा है। ठीक है, मुझे अभी इस, इन कमेंट्स में बहुत सारे नए पर्सन्स दिख रहे हैं। चैनल को सब्सक्राइब कर ले भैया, चैनल को सब्सक्राइब कर लो पहले, जल्दी से नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगा। सभी ने राइट आंसर दिया है, acromegaly is the right answer. Best suitable example mister Khali, the great Khali is the example of acromegaly. ठीक है, इसमें क्या होता है, hyper secretion of the growth hormone, growth hormone के हाइपर सिक्रीशन से, ज्यादा सिक्रीट होने की वजह से। अब ये किस वजह से आपको देखने को मिल सकता है, इसका कॉजेज क्या हो सकता है, जैसे कि pituitary tumour, pituitary hormone secreting tumours होते हैं कुछ टाइप के, तो पिट्यूटरी सिक्रीशन बढ़ते हैं किस वजह से, पिट्यूटरी में ट्यूमर की वजह से। ओके, देखिए एक्रोमेगेली का एग्जांपल आपको मिल गया, किस कारण से, पिट्यूटरी ट्यूमर के वजह से क्या होता है, कुछ टाइप के सिक्रीटिंग ट्यूमर्स होते हैं। It means जो हार्मोन्स को एक्सेसिव अमाउंट में सिक्रीट करते हैं, इस टाइप के कुछ ट्यूमर्स होते हैं। वो क्या करते हैं, ग्रोथ हार्मोन को एक्सेसिव अमाउंट में सिक्रीट करते हैं, जिसकी वजह से आपको क्या क्या देखने को मिलता है, जैसे कि बोन्स की एक्सेसिव ग्रोथ, ठीक है। फेस का एक्सेसिव ग्रोथ होना, क्योंकि बोन की ग्रोथ होगी तो क्या होगा, फेस थोड़ा सा अजीब सा दिखेगा। आपने ग्रेट खली को देखा होगा, उनका मुंह इस टाइप से जो उसका जो मैं, जो मैंडिबल है वो काफी नीचे की तरफ है। It means इसका एक साइन होता है गोरिल्ला फेस, ठीक है, आप याद रखेंगे गोरिल्ला फेस, गोरिल्ला फेस याद रखेंगे कि गोरिल्ला फेस जिसमें हो जाता है वो एक्रोमेगेली। और भी बहुत सारे, ये देखिए ग्रेट खली का जो जो है वो कुछ इसी टाइप का दिखता है, इसे कहते हैं गोरिल्ला फेस साइन, ठीक है। यहाँ मैंने बहुत सारी चीजें यहाँ पुटअप की है, देखिए ये सब साइन एंड सिम्टम है एक्रोमेगेली के। Enlarge hand and feet, enlarge hand and feet, ये hyposecretion of high myxoedema, thank you Khyati ji. Enlarge hand and feet, हाथों और पैरों का एनलार्ज हो जाना। एनलार्ज फेशियल फीचर, जैसा मैंने बताया gorilla face, oily thickened skill sorry skin, excessive sweating and body odour, ज्यादा उसको पस्पिसेशन यानी पसीना आएगा और बॉडी ऑर्डर का मीन्स है थोड़ी स्मेल आएगी। Small outgrowth of skin tissues, skin tissues की आउटग्रोथ जो है वो स्मॉल होगी। Fatigue and muscle weakness, a dependent husky voice due to enlarge vocal cord and sinuses. जो भी डब्ल्यू डब्ल्यू ई देखते हैं या जो रेसलिंग फाइट्स देखते हैं, जिन्होंने भी ग्रेट खली को देखा है, आपने उसकी आवाज जरूर सुनी होगी, तो ठीक है, आवाज जरूर सुनी होगी। ये जो हस्की वॉइस है वो वोकल कॉर्ड एनलार्ज हो जाते हैं, क्योंकि ग्रोथ हार्मोन क्या करता है, टिश्यूज और बोन्स सभी की बहुत ज्यादा ग्रोथ करता है, इस वजह से वोकल कॉर्ड एनलार्ज हो जाते हैं और उसकी जो वॉइस है वो बहुत ही अजीब सी वॉइस सुनाई देती है। खली की वॉइस सुनी होगी आपने, ठीक है, खली की वॉइस जरूर सुनी होगी। देखिए नेक्स्ट देखिए, severe snoring due to obstruction of the upper airway, upper airway में ऑब्स्ट्रक्शन की वजह से स्नोरिंग होगा। Impaired vision, headache, enlarge tongue, इनकी टंग्स भी बड़ी होती है, ठीक है, एनलार्ज होती है बहुत। Pain and limited joint mobility, menstrual cycle irregularities in womens, irregularities in womens, erectile dysfunction in men, enlarged organs such as the heart and loss of interest in sex. Okay, ये कुछ साइन एंड सिम्टम्स है। अगर आप कॉपी लेके बैठे हैं तो एक बार इनका स्क्रीनशॉट लेके इनको जरूर देख लें, क्योंकि एक्रोमेगेली बहुत बार पूछा गया है। इनमें से कोई भी साइन देख के, जैसे कि मैं बता दूं कि जो एनलार्ज्ड टंग है, एनलार्ज हार्ट है, वो आपको पूछ सकता है, और स्पेशली गोरिल्ला फेस देख क्वेश्चन में देखे पूछ सकता है कि गोरिल्ला फेस कौन सी प्रॉब्लम में देखने को मिलता है, ठीक है। अगर और मैंने यहाँ गलती से हाइपो लिख दिया तो ड्रॉफिज्म, ठीक है, ड्रॉफिज्म।
Hyposecretion of the growth hormone results dwarfism. Cretinism childhood के अंदर हाइपोथायरॉयडिज्म होना, मतलब थायराइड हार्मोन का डिक्रीज हो जाना किसमें, चाइल्डहुड में, it is cretinism. Adult में डिक्रीज होना myxoedema, Graves disease hyperthyroidism. ठीक है, यहां बाकी को भी डिस्क्राइब कर दिया है। Yes, simoid disease. Which hormone causes of relation? Sorry, not relation, आज बहुत ज्यादा प्रिंटिंग मिस्टेक हो। यहां आंसर ओव्यूलेशन, ओव्यूलेशन। ठीक है, इनमें से कौन सा हार्मोन ओव्यूलेशन कॉज करता है? राइट आंसर दीजिए, सभी राइट आंसर दीजिए। Which hormone causes of ovulation? Ovulation के बारे में पूछ रहा हूं, ओव्यूलेशन। राइट आंसर दीजिए। इनमें से कौन सा hormone is responsible for the ovulation? Option A, option A, option A, सभी ऑप्शन ए दे रहे हैं। ल्यूटिनाइजिंग, चलिए बिल्कुल राइट आंसर, बिल्कुल राइट आंसर सभी का यहाँ पे। Luteinizing hormone is responsible for the ovulation in female. किसमें? Ovulation in female. और मेल में ये क्या करता है? मेल में it stimulates, ये क्या करता है? It stimulates interstitial cells, it stimulate interstitial cells, जिन्हें हम क्या कहते हैं? लीडिंग सेल्स भी कहते हैं। क्या कहते हैं? Leading cells. Leading cells को स्टिमुलेट करता है। किसके लिए? किसके लिए स्टिमुलेट करता है? To secrete testosterone hormone, testosterone hormone. ठीक है, किसके लिए करता है? टेस्टोस्टेरोन हार्मोन के सिक्रेशंस के लिए। ओके, समझ में आ गया ल्यूटिनाइजिंग हार्मोन का वर्क मेल और फीमेल में। फीमेल में ओव्यूलेशन और मेल में लीडिंग सेल को स्टिमुलेट करता है टेस्टोस्टेरोन के लिए। ठीक है, फॉलिकल स्टिमुलेटिंग हार्मोन हमने प्रीवियस क्लास में डिस्कस किया था। फॉलिकल स्टिमुलेटिंग हार्मोन क्या करता है? फॉलिकल्स को स्टिमुलेट करता है ताकि वो जो एग है वो आगे जाकर ओव्यूलेशन की प्रोसेस में पार्ट ले सके। ठीक है, टेस्टोस्टेरोन के बारे में देख ही लिया, it is male androgen और प्रोजेस्टेरोन। ओके, इनके बारे में फर्दर डिस्कशन करेंगे क्योंकि बहुत बहुत ही बहुत सारे क्वेश्चन इन पे भी पुट अप होते हैं। Yes, spermatogenesis in male by F S H, बिल्कुल।
Which hormone is not secreted by the pituitary gland? इनमें से कौन सा हार्मोन पिट्यूटरी ग्लैंड सिक्रेट नहीं करती है? Growth hormone, thyroid stimulating hormone, oxytocin या फॉलिकल स्टिमुलेटिंग हार्मोन। जल्दी से आंसर दीजिए। B S F staff nurse, C R P F की जो तैयारी कर रहे हैं वो तो इसका आंसर जरूर देंगे, उनको तो देना ही है। जैसे मैंने आगे लिखा है, ये दो हज़ार चौदह एस आई जो सब इंस्पेक्टर की पोस्ट आई थी बी एस एफ में, उसका क्या होता। सभी आंसर देखिए, जो सी आर पी एफ की तैयारी करे वो तो जरूर देना है। सभी राइट आंसर दीजिए, एक दूसरे का देखकर मत दीजिए। एक एग्जाम्पल, एक आपका छोटे से हेल्प, टी एस एच नहीं होगा। Thyroid stimulating hormone is secreted by the anterior pituitary gland. और बताइए, सभी बताएं, सभी सभी को बताना है। Oxytocin is secreted by posterior pituitary gland. Right answer दीजिए जल्दी से। ऑप्शन सी ऑक्सीटॉक्सिन। हाँ ऑप्शन सी अभी चेंज हो गए सबके आंसर, जल्दी से आंसर दे दीजिए सभी। देखिए हमारा राइट आंसर होगा ऑक्सीटॉक्सिन, ठीक है। It is not secreted by the pituitary gland. मैंने कुछ जो रेगुलर क्लासेस अटेंड कर रहे हैं उन्होंने उनको याद होगा कि मैंने ऑक्सीटॉक्सिन और ए डी एच के बारे में, जो कि दोनों पोस्टीरियर पिट्यूटरी ग्लैंड से ग्लैंड में होते हैं, सिक्रेट होते हैं। सिक्रेट कहाँ होते हैं? टारगेटेड सेल्स पे या टारगेटेड टिश्यूज पे सिक्रेटेड बाय। अब यहाँ देखिए, यहाँ आपको बताता हूँ, प्रीवियस क्लास में मैंने बताया था oxytocin is form in hypothalamus, ठीक है। ऑक्सीटॉक्सिन कहाँ बनेगा? हाइपोथैलेमस में, और पिट्यूटरी ग्लैंड के पोस्टीरियर लोब में, पिट्यूटरी ग्लैंड के पोस्टीरियर लोब में ये स्टोर होता है, ठीक है। ये स्टोर कहाँ से रहता है? ये स्टोर्ड रहता है पोस्टीरियर पिट्यूटरी ग्लैंड में या पिट्यूटरी ग्लैंड के पोस्टीरियर लोब में यह स्टोर्ड रहता है। तो मेनली अगर इस टाइप का ट्रिकी क्वेश्चन है तो आपको आंसर ये लिखना है कि oxytocin is secreted by the hypothalamus and stored at the stored at the posterior lobe of the pituitary gland, secreted by the or formed by the hypothalamus and stored at the posterior pituitary gland। ठीक है, सभी को समझ में आया? ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं।
Question number ten, the effect of anti diuretic hormone. बहुत ही इजी क्वेश्चन है। ऑक्सीटोसिन ऊपर हो गया है, एंटी डायूरेटिक हार्मोन का काम बताइए क्या करेगा? Oliguria, anuria, decrease urine output, increase urine output. सभी राइट आंसर दीजिए, राइट आंसर दीजिए सभी। The effect of antidiuretic hormone is oliguria, anuria, decrease urine output या increase urine output. Right answer दीजिए। A D H, antidiuretic hormone secreted by the posterior pituitary gland. Diabetes insipidus sign. Diabetes insipidus is the hyposecretion of A D H, causes diabetes insipidus, increase urine osmolality, sorry not osmolality, increase urine dilution. Vasopressin, yes, another name of A D H is vasopressin. Decrease urine output. या बात भी ये भी बात करेंगे कि ए डी एच काम कहाँ करता है किडनी में, किडनी में तो काम करता है पर करता कहाँ है ये भी बात करेंगे। चलिए यहाँ सभी ने राइट आंसर दे दिया है। Option A is the right answer, sorry not option A, option C is the right answer, decrease urine output. देखिए डिक्रीज यूरिन आउटपुट। ओलिगोयूरिया क्या होता है? ओलिगोयूरिया में भी क्या होता है, यूरिन आउटपुट डिक्रीज होता है। कितने? चार सौ एम एल पर आवर से, सॉरी not per hour, चार four hundred M L per twenty four hour per day, four hundred M L per day से अगर कम है तो उसे हम ओलिगोयूरिया कहते हैं। बट इससे ये डिसाइड नहीं होता है कि एंटी डायूरेटिक हार्मोन की वजह से ओलिगोयूरिया होगा, क्योंकि यहाँ अमाउंट थोड़ी पता है कि कितना ए डी एच सिक्रेट होगा जब कितना अमाउंट लॉस होगा, एक फिक्स क्राइटेरिया नहीं है। तो आप यहाँ कह सकते हो decreased urine output, right answer है हमारा decreased urine output. Urine output के डिक्रीज करता है ए डी एच। ये कैसे करता है? देखिए नेफ्रॉन के तीन पार्ट होते हैं। एक होता है ट्यूबल पार्ट में, नेफ्रॉन के ट्यूबल पार्ट के तीन पार्ट होते हैं, तीन सब पार्ट होते हैं, P C T, D C T and loop of Henle. ठीक है, तीन पार्ट हो गए। तो ये जो डिस्टल कन्वल्टेंट ट्यूब है, यहाँ ये मेनली वर्क करता है। कहाँ पे डिस्टल कन्वल्टेंट जो ट्यूब है, ट्यूबल्स है नेफ्रॉन के अंदर, ये यहाँ वर्क करता है। और यहाँ क्या वर्क करता है उसको हम देखेंगे। यहाँ वर्क करता है सोडियम एंड वाटर का रीएब्जॉर्प्शन। देखिए सोडियम और वाटर का रीएब्जॉर्प्शन को इंक्रीज करेगा। ए डी एच क्या करता है? एंटी डायूरेटिक हार्मोन, नाम से पता चल रहा है डायूरेसिस को कम करेगा या इनहिबिट करने वाला। तो सोडियम अगर वाटर का रिटेंशन अगर कर लेगा तो यूरिन फॉर्मेशन कम होगा, यूरिन का आउटपुट कम होगा, तो डिक्रीज the urine output. सभी को समझ में आया?
ठीक है, मेनली डी सी टी पे काम करता है। जो भी पर्सन अभी नए जुड़े हैं ग्रुप में, ग्रुप ज्वाइन कर लें, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया हुआ है, ग्रुप डिस्कशन कर सकते हैं। कल भी बहुत सारे बच्चों ने अपना नॉलेज शेयर किया, बहुत सारों ने अपने आप को एसेस किया इस ग्रुप में। ठीक है, तो लाइव क्लास के शेड्यूल के लिए क्लास को ज्वाइन करें। Question number eleven, which muscle is helpful in changing shape of the eye lens? इस टाइप के आपको क्वेश्चन ज्यादातर देखने को मिलेंगे। Which muscles is helpful in changing shape of eye lens? Eye lens के शेप में चेंजेस करने के लिए कौन सी मसल रेस्पॉन्सिबल है? इनमें से बताइए, round ligament, broad ligament, suspensory ligament या फिर none of these. Right answer दीजिए, राइट आंसर दीजिए जल्दी से। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, सेंसरी ऑर्गन आई, आई से रिलेटेड क्वेश्चन है, जल्दी से आंसर दीजिए। कोई ऑप्शन ए दे रहा है, कोई ऑप्शन सी दे रहा है, पर फिर भी सभी के आंसर नहीं आए अभी तक, सभी के आंसर नहीं आए हैं। जल्दी से आंसर दीजिए। Round ligament, broad ligament, sorry broad ligament या फिर सस्पेंसरी लिगामेंट, जल्दी से आंसर दीजिए। ठीक है, इसका आंसर मैं भी बताता हूँ, नन ऑफ these. इनमें से कोई मसल्स नहीं है जो कि लेंस के शेप को चेंजेस कर, चेंजेस कर सके। These are ligaments. हमारा राइट आंसर है सीलियरी मसल्स, राइट आंसर है सीलियरी मसल्स। ठीक है, सभी याद रखेंगे लेंस के चेंजेस में कौन हेल्पफुल होता है, सीलियरी मसल्स। इनमें से कोई भी नहीं है सीलियरी मसल्स। देखिए नियर और फार विजन के अकॉर्डिंग, के नियर देखना है, पास में देखना है कि दूर देखना है, उसके विजन के अकॉर्डिंग लेंस का शेप मेंटेन करना, वो कौन करती है, कौन सी मसल, सीलियरी मसल्स करती है। नेक्स्ट क्वेश्चन इसी सिस्टम से, blind spot is known as macula lutea, fovea centralis, optic disc या फिर none of these. Blind spot is also known as macula lutea, fovea centralis, optic disc या none of these. Right answer दीजिए जल्दी से। Babita ji option D, Rahul ji option C, Kripal ji option C.
यहाँ और भी कुछ एमसीक्यूज हम डिस्कस करेंगे, जल्दी से आंसर दे दीजिए सभी। Option C, option C, right answer दीजिए। चलिए, तो यहाँ हम राइट आंसर की बात करते हैं तो optic disc, optic disc it is also known as blind spot. इसलिए इसे ब्लाइंड स्पॉट क्यों कहते हैं? छोटा सा है, रॉड्स एंड कॉन्स की वजह से, क्योंकि रॉड्स और cones, optic disc is does not contain rods and cones. Rods और कॉन्स नहीं होंगे तो विजुअल नहीं होगा, तो यहाँ क्या होगा, विजुअल फील्ड नहीं होता है। जहां विजुअल फील्ड नहीं होता उसे हम ऑप्टिक डिस्क या फिर ब्लाइंड स्पॉट कहते हैं, ठीक है। Macula lutea and fovea centralis दोनों एक ही हैं, ठीक है। इस मैक्यूला ल्यूटिया का ही दूसरा नाम है fovea centralis. It is responsible for the central vision, ठीक है। It is responsible for the central vision. जो भी फोकस आता है उसका सेंट्रल विजन, जैसे कि आप कोई फील्ड देख रहे हैं तो उसका सेंट्रल विजन कौन रेस्पॉन्सिबल होता है? मैक्यूला ल्यूटिया या fovea centralis is the responsible for the central vision. It is the part of retina, ठीक है। और जो पेरिफेरल जो पेरिफेरल फील्ड को देखने के लिए कौन रेस्पॉन्सिबल होता है? पेरिफेरल रेटिना। याद रखना बहुत इजी है, peripheral retina, peripheral retina. Macula lutea responsible for the central vision, optic disc यहाँ विजुअल फील्ड नहीं होता है, और पेरिफेरल रेटिना, ये तीन पार्ट होते हैं रेटिना के। इनर लेयर होती है आई की रेटिना, रेटिना के तीन पार्ट हो गए। मैक्यूला ल्यूटिया जिसके अंदर क्या होता है, एक डिप्रेस्ड पोर्शन होता है, ये देखिए जैसे कि ये आई है, मैं आपको दिखाता हूं, जैसे कि ये आई है तो यहाँ पे एक एक डिप्रेस्ड पोर्शन होता है, ये देखिए एक डिप्रेस्ड पोर्शन होता है, इसे हम कहते हैं macula lutea. It is the responsible for the central vision. Optic disc में कोई नहीं होता, और पेरिफेरल रेटिना पेरिफेरल विजन के लिए। बात करते हैं रॉड्स एंड कॉन्स की। देखिए चलिए बात करते हैं रॉड्स एंड कॉन्स की। रॉड्स are responsible, ये देखिए किसके कैसे होते हैं, सिलेंड्रिकल शेप। इनका शेप कैसा होता है, cylindrical shape. Responsible to see in low light. Low light में अगर आप देख पाते हैं तो रेटिना की वजह से देख पाते हैं। और अगर शार्प और हाई जो हाई कॉन्ट्रास्ट लाइट होती है उसमें देखने के लिए कॉन्स रेस्पॉन्सिबल है। ब्राइट लाइट को देखने के लिए कॉन्स रेस्पॉन्सिबल है। इनका शेप होता है कॉनिकल शेप, ठीक है, क्या होता है, कॉनिकल शेप। सी से आप एक और बात याद रख सकते हैं, जैसे सी का मीन्स कॉनिकल शेप या फिर कॉन्स, एंड इसी सी का मतलब कलर ब्लाइंडनेस भी कह सकते हो। कलर ब्लाइंडनेस का मतलब होता है कॉन्स में प्रॉब्लम है, ठीक है, कॉन्स में प्रॉब्लम है। रॉड्स एंड कॉन्स क्या होते हैं, ये फोटो रिसेप्टर्स होते हैं। क्या होते हैं, फोटो रिसेप्टर्स। ओके, यहाँ बहुत सारे एमसीक्यूज हमने क्लियर किए, रॉड्स एंड कॉन्स से लेकर मैक्युलर ल्यूटिया और पेरिफेरल रेटिना ऑप्टिक डिस्क, ठीक है, इनके सबके बारे में डिस्कस किया।
जल्दी से नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर देंगे। One direct one dioptre of power of a lens, one dioptre किसके इक्वल होता है? Whose focal length is ten metre, whose focal length is hundred metre, whose focal length is one metre and whose focal length is thousand metre. सभी राइट आंसर दीजिए। वन डायरेक्टर, डायरेक्टर होता है लेंस का ऐसा ही मात्रक या ऐसा ही यूनिट कहते हैं हम इसको। लेंस का ऐसा यूनिट क्या होता है? डायप्टर। आपसे यहां पे एमसीक्यूज ये भी बन सकता है कि डायप्टर का डायप्टर किसका ऐसा ही मात्रक है या ऐसा यूनिट है, तो किसका है वो? पावर ऑफ the lens का। आई का जो लेंस होता है उसकी पावर को, not I का लेंस, जो कॉन्वेक्स और कॉनकेव लेंसेज होते हैं उनका मेजर करने के लिए उनका जो यूनिट होता है, ऐसा यूनिट होता है, वो होता है डायप्टर। ओके, जल्दी से आंसर दीजिए। Option C, option C one, option A Mahendra Kumar ji, Khyati ji A. चलिए इसका राइट आंसर हम बात करते हैं। फोकल लेंथ, जिसकी फोकल लेंथ वन मीटर होगी, one dioptre, one dioptre is equal to one metre focal length. ठीक है, ये सभी याद रखेंगे। यहाँ दो एमसीक्यूज बन सकते हैं कि लेंस का ऐसा यूनिट क्या होता है, डायप्टर होता है, और one dioptre is equal to one metre focal length. Option sorry question number fourteen, which of the following medication should be withheld a week before cardiac surgery. Cardiac surgery होने वाली है जिस पेशेंट की, उसको इनमें से कौन सी ड्रग है, मेमोरी बेस्ड क्वेश्चन है, इनमें से कौन सी ड्रग को विथहोल्ड कर देना है एक सप्ताह पहले, वन वीक पहले कौन से ड्रग को होल्ड कर देना कर देना है। सभी राइट आंसर दीजिए, जितने भी हैं अभी अवेलेबल सभी आंसर दें प्लीज। क्लास को शेयर जरूर करें, यहां से क्लास खत्म होने के बाद आप क्लास को शेयर जरूर करेंगे, और जिन्होंने भी लाइक नहीं किया है प्लीज अभी तक वो लाइक कर दें क्लास को। Option A, option Arun ji, option S कौन सा है? अच्छा ऑप्शन डी। सभी आंसर दें, बहुत सारे ऑनलाइन अभी भी बीस पच्चीस लोग हैं, सभी आंसर दें, जल्दी से आंसर दें। डी है सर, सभी आंसर दे, रेडी, सभी आंसर दे जल्दी से।
क्लोपिडोग्रिल, ठीक है, यहाँ हमारा राइट आंसर होगा ऑप्शन डी, जिन जो भी दे रहे हैं वो राइट आंसर है। क्लोपिडोग्रिल को वन वीक पहले रोक देना है। क्यों? क्योंकि ये क्या है, ये एक एंटी प्लेटिलेट एजेंट है। क्या है? एंटी प्लेटिलेट एजेंट है। तो एंटी प्लेटिलेट एजेंट्स को हम दे सकते हैं, वरना पेशेंट को क्या ब्लीडिंग के रिस्क हो सकते हैं, ब्लीडिंग टेंडेंसीज बढ़ सकती है। ठीक है, ब्लीडिंग टेंडेंसीज को प्रिवेंट करने के लिए पहले ही क्लोपिडोग्रिल को वन वीक पहले ही विथहोल्ड कर दिया जाता है। अब बाकी के बारे में देखिए, ये एस इनिबिटर है, जो सेकंड है metoprolol, it is the beta blocker, frusemide it is the diuretics. तो ये तो दी जाती है, ठीक है, ये तो हम दी जाती है ब्लड प्रेशर को कंट्रोल करने के लिए और कार्डियक वर्कलोड को कम करने के लिए फ्रूसेमाइड। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, the most common early symptom of laryngeal cancer is. Laryngeal cancer का मोस्ट कॉमन और अर्ली सिम्टम कौन सा है? ये बार बार पूछा गया क्वेश्चन है, बहुत सारे एग्जाम्स में, बहुत सारे एग्जाम्स में पूछा गया क्वेश्चन है। जल्दी से आंसर दीजिए। Option A, option C, option C, option C. Dysphagia, difficulty in swallowing, airway obstruction, hoarseness of voice या न्यूमोथोरैक्स। जल्दी से आंसर दीजिए, सभी को इसका आंसर जरूर आता होगा। पेशेंट है लेरेंजियल कैंसर का, है नहीं अभी, पर यहां पूछा कि लेरेंजियल कैंसर का मोस्ट कॉमन अर्ली सिम्टम कौन सा है। जल्दी से आंसर दीजिए, सभी को याद रखने वाली चीजें, लगता सभी को याद है ये question. Hoarseness of the voice, most common sign क्या है, most common and early symptom क्या है? Hoarseness of the voice, hoarseness of the voice, persistent hoarseness of the voice lasting more than two weeks. देखिए यहाँ पे टाइम भी दिया हुआ है, मोर देन टू वीक्स। अगर दो वीक हो गए किसी पर्सन को और वॉइस में ऐसा हॉर्सनेस जैसा फील हो रहा है, ये वार्निंग साइन है, ये वार्निंग साइन है लेरेंजियल कैंसर का। टू वीक से ज्यादा, ऐसा नहीं कि मेरा दो दिन से गला बैठा हुआ है, मैंने ज्यादा बोल लिया इसलिए मेरा दो दिन से ज्यादा गला बैठा हुआ है, हॉर्सनेस साउंड आ रहा है तो मुझे लेरेंजियल कैंसर का वार्निंग साइन आ गया, ऐसा नहीं है। टू वीक या इससे भी ज्यादा अगर हो तो वो वार्निंग साइन है लेरेंजियल कैंसर का। ओके, देखिए ग्रुप को ज्वाइन करने के लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया हुआ है और वहां जाकर कर सकते हैं। वहां जाकर जो भी अभी नए ऐड हुए हैं वो हमारा ग्रुप ज्वाइन कर ले। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डायरेक्ट लिंक दिया हुआ है, वहां से ज्वाइन कर ले। और जिन्होंने Nursing Arena को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया वो सब्सक्राइब कर ले। आपसे एक सब्सक्राइब, एक लाइक और एक शेयर मांग रहे हैं सिर्फ, प्लीज।
बिना टाइम वेस्ट किए next question, location of McBurney's point is. McBurney's point का लोकेशन क्या है? मैकबर्नीज पॉइंट का लोकेशन क्या है? Midway between the umbilicus and anterior superior iliac spine on right side. Umbilicus से मिडवे बिटवीन, अम्बिलिकस से anterior superior iliac spine in right side का जो बीच का रास्ता है, उसका जो मिड पॉइंट है, बीच वाला पॉइंट, वो मैकबर्नीज पॉइंट है। Midway between umbilicus and anterior superior iliac spine on left side, midway between umbilicus and pubic symphysis, midway between umbilicus and coccyx. Right answer दीजिए। McBurney's point, McBurney's point, right answer दीजिए। Midway between umbilicus and anterior superior iliac spine on right side, on left side. ठीक है, A is the right answer. सभी यहाँ राइट आंसर दे रहे हैं, option A, midway between umbilicus and anterior superior iliac spine on right side. देखिए मैकबर्नीज जो पॉइंट होता है वो हम कब मेजर करते हैं? जबकि अपेंडेक्टोमी करनी होती है। क्या करनी होती है? अपेंडेक्टोमी। तो अपेंडिक्स को फाइंड आउट करने के लिए मैकबर्नीज पॉइंट होता है। Okay, option seventeen, elderly women are more prone to develop hip fracture because. एक एल्डर वुमन है वो हिप फ्रैक्चर के लिए इनमें से किस वजह से ज्यादा प्रोन है या ज्यादा सस्पेक्टेड है? डिक्रीज ईस्ट्रोजन सिक्रेशन, उसको हिप फ्रैक्चर क्यों हो सकता है? डिक्रीज ईस्ट्रोजन सिक्रेशन की वजह से, इंक्रीज्ड बोन डेंसिटी की वजह से, इंक्रीज्ड कैल्शियम एब्जॉर्प्शन या सेडेंटरी लाइफस्टाइल। ईस्ट्रोजन के सिक्रेशन कम होने की वजह से, बोन की डेंसिटीज बढ़ने की वजह से, कैल्शियम एब्जॉर्प्शन बढ़ जाने की वजह से या सेडेंटरी लाइफस्टाइल की वजह से। सभी राइट आंसर दीजिए। एल्डर वुमेन है, ठीक है, यहाँ सभी ने राइट आंसर दे दिया है, सभी ने राइट आंसर दे दिया है। Option A is the right answer. देखिए एल्डर वुमन का मतलब क्या होता है कि एल्डर वुमन में क्या होता है, ईस्ट्रोजन का लेवल कम सिक्रेट होता है और पेशेंट को क्या हो जाता है, क्या कॉज होता है, ऑस्टियोपोरोसिस। क्या होता है, ऑस्टियोपोरोसिस। देखिए यहाँ एक बात और क्लियर करूं कि एल्डर वुमन के साथ में जिन वुमेन्स को हिस्टेरेक्टोमी मतलब रिमूवल ऑफ the uterus कर दिया जाता है, उनमें क्या होता है, ईस्ट्रोजन लेवल उनमें भी सिक्रेशन कम हो जाता है। दूसरी बात, जिन जो लेडीज में आ, क्या कहते हैं, मेंस्ट्रुअल साइकिल का स्टॉपेज हो जाता है, ठीक है, मेंस्ट्रुअल साइकिल जिनमें सीज हो जाती है, स्टॉप हो जाती है, ओके, तो उस कंडीशन में भी क्या होता है, ईस्ट्रोजन लेवल डिक्रीज होने लग जाता है। तो ये जो तीनों टाइप की वुमन है, एल्डर वुमन जिसको मेंस्ट्रुअल साइकिल्स बंद हो चुके हैं और जिसका यूट्रस रिमूव हो चुका है, इनको क्या होता है, ईस्ट्रोजन सिक्रेशंस कम होता है, जिसकी वजह से ये मोर सस्पेक्ट हो जाती है ऑस्टियोपोरोसिस के लिए। किसके लिए? ऑस्टियोपोरोसिस के लिए, क्योंकि क्या होता है, कैल्शियम का डिपोजिशन प्रॉपरली नहीं होता है, तो उसको क्या होता है फिर फ्रैक्चर फ्रैक्चर के लिए टेंडेंसीज बढ़ जाती है, फ्रैक्चर के लिए उसकी रिस्क इंक्रीज हो जाती है, मीनोपॉज। ठीक है, ठीक है, राइट आंसर आपको पता चल गया, डिक्रीज ईस्ट्रोजन सिक्रीशन की वजह से पेशेंट को ऑस्टियोपोरोसिस होता है और ऑस्टियोपोरोसिस का मेन कॉम्प्लिकेशन है फ्रैक्चर, स्पॉन्टेनियस फ्रैक्चर, तो इसको एक फ्रैक्चर हो सकता है। Type of shock seen in burns case, इनमें से कौन सा शॉक है वो बर्न वाले केस में दिखने को मिलेगा? हाइपोवोलेमिक, कार्डियोजेनिक, न्यूरोजेनिक या none of the above. Right answer दीजिए। मेमोरी बेस्ड क्वेश्चन है, बर्न में कौन सा टाइप का hypovolemic sorry hypovolemic, cardiogenic, neurogenic कौन सा शॉक देखने को मिलेगा? प्रीवियस क्लासेस में हम शॉक के बारे में काफी डिस्कस कर चुके हैं, जिसमें anaphylactic shock, cardiogenic shock, hypovolemic shock, neurogenic shock, तो आप प्रीवियस क्लासेस भी जाकर जरूर देखें। ठीक है, हमारा राइट आंसर है hypovolemic shock. What is the right answer? Hypovolemic shock, क्योंकि बर्न में क्या होता है, ज़्यादा एक्सेसिव अमाउंट में फ्लूइड और इलेक्ट्रोलाइट का लॉस हो जाता है, जिसकी वजह से हार्ट प्रॉपरली पंप नहीं कर पाता और बॉडी फ्लूइड कम पड़ जाते हैं, जिसकी वजह से हाइपोवोलेमिया होता है और उसे हम क्या कहते हैं, हाइपोवोलेमिक शॉक। ठीक है, most common cancer in the world among male population, world widely male population में मोस्ट कॉमन कैंसर कौन सा है? पूरे वर्ल्ड में मेल के लिए मोस्ट कॉमन कैंसर कौन सा है? Prostate cancer, lung cancer, colorectal cancer या ओरल कैविटी कैंसर? सभी राइट आंसर दीजिए जल्दी से, आंसर पुट करें अपना। World widely, world widely all over the world male population में मेल को सबसे ज्यादा कॉमन कैंसर कौन सा देखा जाता है, कौन सा है? Babita ji option D, option B, option B, option A, जल्दी से आंसर दीजिए।
बहुत कंफ्यूजन चल रहा है ए एंड बी के बीच में, और कोई डी भी लिख रहा है। वर्ल्ड वाइड भी बात करेंगे और इंडिया में भी बात करेंगे, मेल और फीमेल दोनों के लिए। ठीक है, यहाँ सभी ने राइट आंसर दिया है, कुछ को छोड़कर सभी ने राइट आंसर दिया है। तो B is the right answer. Lung cancer is the world wide for male population, most common cancer है। ठीक है, देखिए अगर इंडिया की बात करें, मेल पॉपुलेशन में इंडिया की बात करें तो it is the oral cavity cancer. Oral cancer India में सबसे ऊपर है, मोस्ट सस्पेक्ट। ठीक है, ओरल कैंसर बहुत कॉमन है इन मेल्स। अगर फीमेल में वर्ल्ड वाइड बात करें, वर्ल्ड वाइड बात करें अगर फीमेल्स की, तो फीमेल्स होती है ब्रेस्ट कैंसर के लिए। ठीक है, फीमेल में मोस्ट कॉमन कैंसर कौन सा है? ब्रेस्ट कैंसर। ठीक है, आज का हमारा लास्ट क्वेश्चन देखेंगे हम, hyperventilation of the lungs leads to, hyperventilation of the lungs, hyperventilation की वजह से इनमें से कौन सा एसिड बेस बैलेंस आपको देखने को मिलेगा? Respiratory acidosis, respiratory alkalosis, metabolic acidosis या metabolic alkalosis. Hyper sorry hyperventilation की वजह से, हाइपरवेंटिलेशन की वजह से आपको किस टाइप का एसिड बेस बैलेंस यहां देखने को मिलेगा? जल्दी से आंसर दीजिए, जल्दी जल्दी आंसर दीजिए। Option B, option B, option B, option B. आज का हमारा लास्ट क्वेश्चन है। जिन्होंने भी स्टूडेंट्स ने अभी तक क्लास को लाइक नहीं किया, प्लीज क्लास को लाइक जरूर कर दें। एक बार क्लास खत्म होने से पहले क्लास को लाइक का बटन जरूर दबा दें और एंड में अपना फीडबैक जरूर देके जाएं। सभी अपना फीडबैक जरूर देकर जाएं। ठीक है, यहाँ सभी ने राइट आंसर दिया है हमारे। Respiratory alkalosis, it is the right answer. Hyperventilation की वजह से क्या देखने को मिलेगा? Respiratory alkalosis. क्या देखने को मिलेगा? Respiratory alkalosis. अब यहां पर आपको कुछ इंफॉर्मेशन देता हूं जाते जाते भी। C O two, C O two carbon dioxide, ये क्या है? ये कार्बोनिक एसिड की फॉर्म है। कार्बोनिक एसिड, एक एसिड होता है कार्बोनिक एसिड, उसकी फॉर्म है जो हमारी बॉडी में प्रेजेंट होती है सी ओ टू के रूप में। तो सी ओ टू अगर बॉडी में इंक्रीज होगा, अब आप सोचिए सी ओ टू अगर बॉडी के अंदर इंक्रीज होगा तो क्या होगा? हमारे एच I N भी इंक्रीज होंगे। ठीक है, एच I N क्या होते हैं? जो कि एसिडिटी को डिक्रीज करते हैं। या सीधा ऐसे समझिए, अगर सी ओ टू इंक्रीज होगी, देखिए अगर सी ओ टू इंक्रीज होगी सी ओ टू इंक्रीज होने की वजह से आपको क्या देखने को मिलेगा? एसिडिटी, मतलब एसिडोसिस होगा। क्यों? क्योंकि ये तो एसिड है, तो सी ओ टू अगर बढ़ गई तो इसका मतलब एसिड भी बढ़ गया, और तो हमारे पी एच में क्या हो जाएगा? इंक्रीज। पी एच क्या हो जाएगी? डिक्रीज हो जाएगी। क्या हो जाएगी? पी एच डिक्रीज हो जाएगी। अगर सी ओ टू बढ़ेगा तो पी एच डिक्रीज होगी, सी ओ टू बढ़ेगा तो पी एच डिक्रीज होगी, और सी ओ टू कम होगा तो पी एच इंक्रीज होगी, सी ओ टू कम होगा तो पी एच इंक्रीज होगी। चलिए इसको रिलेट करते हुए चलते हैं। हाइपर वेंटिलेशन में क्या होगा? पेशेंट डीपली ब्रीथ लेगा और रैपिड रेस्पिरेशन करेगा। क्या करेगा? Rapid respiration. Rapid respiration का मतलब सब समझते हैं। रैपिड रेस्पिरेशन की वजह से क्या होगा? सी ओ टू को ज्यादा अमाउंट में बाहर निकालेगा। क्या करेगा? एक्सपायर करेगा। रैपिड रेस्पिरेशन होगा तो गैसेस एक्सचेंज भी जल्दी जल्दी होगा, और गैसेस एक्सचेंज जल्दी जल्दी होगा तो क्या होगा? सी ओ टू को भी ज्यादा अमाउंट में बाहर निकाल देगा। और सी ओ टू क्या है? एसिड है। एसिड अगर बॉडी से लॉस हो रहे हैं, एसिड अगर बॉडी से लॉस हो रहे हैं तो क्या होगा? पी एच इंक्रीज हो जाएगा। क्या होगा? पी एच इंक्रीज हो जाएगा। और कॉज क्या है यार? Respiratory cause. Problem कौन कर रहा है? लंग्स कर रहे हैं। यहाँ पे लंग्स के हाइपरवेंटिलेशन की वजह से क्या हो रहा है? एक्सेसिव अमाउंट में सी ओ टू बाहर निकल रहा है, मतलब एसिड्स बाहर निकल रहे हैं। एसिड बाहर निकलेंगे तो बॉडी के अंदर बेस का लेवल या एल्कलाइंस का लेवल इंक्रीज हो जाएगा। एल्कलाइन का लेवल अगर इंक्रीज हो गया तो वो पी एच को इंक्रीज करेंगे, जो क्या कॉज करेगा? एल्केलोसिस। और कॉज क्या है? हाइपरवेंटिलेशन। तो हमारा राइट आंसर क्या हो गया? Respiratory alkalosis. What is respiratory alkalosis? ठीक है मयूरी जी, एक बार फिर से रिपीट करते हैं। देखिए हमारा कार्बन डाइऑक्साइड जो होता है वो होते हैं एसिड। कार्बन डाइऑक्साइड है वो एसिड का फॉर्म है, इतना याद रखिए। अब सोचिए कि अगर कार्बन डाइऑक्साइड बॉडी के अंदर बढ़ गए तो क्या होगा? एसिडोसिस होगा। क्यों होगा? क्योंकि कार्बन तो क्या है, कार्बन डाइऑक्साइड तो क्या है? एसिड है। तो एसिड बढ़ गया तो क्या होगा? एसिडोसिस। अब यहां हमारे जस्ट उल्टी कंडीशन दी हुई है कि हाइपर वेंटिलेशन, हाइपर वेंटिलेशन में क्या होता है? रेस्पिरेशन बहुत जल्दी जल्दी होता है। तो रेस्पिरेशन जल्दी हो रहा है, इसका मतलब बॉडी से सी ओ टू ज्यादा अमाउंट में बाहर जा रही है, जितना नॉर्मली जाना चाहिए। नॉर्मल रेस्पिरेशन में बैलेंस बना रहता है ओ टू और सी ओ टू का। तो हाइपर वेंटिलेशन में क्या होगा? ज्यादा ओ टू अंदर आएगी और ज्यादा सी ओ टू बाहर एक्सपायरेट होगी या बाहर निकलेगी। तो सी ओ टू तो क्या कर रही है हमारे बॉडी में? एसिड ही तो है। अगर अब आप सोचो कि एसिड अगर ज्यादा अमाउंट में बाहर निकलेंगे, एसिड अगर ज्यादा अमाउंट में बाहर निकलेंगे तो क्या होगा? बॉडी के अंदर एसिड और बेस का बैलेंस हिल जाएगा, इंपेयर्ड हो जाएगा। तो क्या होगा? अब जो पीछे कौन बच गए? बेस। बेस या हमको कह सकते हैं एल्कलाइंस। एल्कलाइंस जो होते हैं वो बढ़ जाएंगे बॉडी के अंदर, क्योंकि एसिड तो बाहर निकल गया। अब एल्कलाइन या बेस अगर बॉडी में बढ़ जाता तो वो क्या करते हैं? पी एच को इंक्रीज कर देते हैं। ठीक है, पी एच को इंक्रीज कर देते हैं। और जैसा मैंने अगर अदर दूसरे पॉइंट ऑफ व्यू से बात करें तो सी ओ टू का लॉस, सी ओ टू अगर बॉडी के अंदर डिक्रीज हो रही है तो ऑब्वियस सी बात है पी एच इंक्रीज होगी। ठीक है, ये दोनों दुश्मन है आपस में, ये दोनों दुश्मन है आपस में। अगर ये कम होगा तो ये बढ़ जाएगा, और ये कम होगा तो ये बढ़ जाएगा। ठीक है, तो पी एच यहाँ इंक्रीज हो गई। पी एच इंक्रीज होते हैं हम उसको क्या, कौन सी कंडीशन बोलते हैं? एल्केलोसिस की कंडीशन। क्या बोलते हैं? एल्केलोसिस की कंडीशन। और अगर कॉज कहाँ हो रहा है? लंग्स में। ठीक है, हाइपरवेंटिलेशन होता है लंग्स में। ठीक है, तो वो होता है रेस्पिरेटरी एल्केलोसिस। ठीक है, सभी ने समझ लिया इस बात को। चलिए तो आज की क्लास हम यही खत्म करते हैं। जिन्होंने भी ग्रुप ज्वाइन नहीं किया ग्रुप ज्वाइन कर लें और ग्रुप में डिस्कशन करें आराम से, अपना नॉलेज शेयर करें, हमसे भी करें, अपने फ्रेंड्स से करें, और ज़्यादा से ज़्यादा ग्रुप के लिंक को भी शेयर करें। ठीक है, तो जिन्होंने क्लास को लाइक नहीं किया प्लीज़ क्लास को लाइक जरूर करके जाएं। Thank you Kritika ji, thank you R P Singh ji, आप सभी के कोऑपरेशन के लिए भी thank you. आप एक बार शेयर जरूर करके जाइएगा क्लास, और जिन्होंने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो चैनल को सब्सक्राइब करके जाएं। Okay, thank you, stay healthy and stay safe, bye and thank you.